बीजेपी अध्यक्ष Amit Shah को कोर्ट में हाजिर होने का आदेश दिया गया है। मुंबई सेशंस कोर्ट ने तुलसी प्रजापति केस में यह आदेश दिया है और कहा है कि अगर Amit Shah कोर्ट में हाजिर नहीं होते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो एक बड़ी खबर इस वक्त की, अभी अभी अध्यक्ष बने हैं बीजेपी के Amit Shah और ऐसे में इस बीच ये खबर आना तो थोड़ी मुश्किलें बढ़ा सकता है Amit Shah की। मुंबई सेशंस कोर्ट की तरफ से ये कहा गया है बीजेपी अध्यक्ष Amit Shah को कोर्ट में हाजिर होने का आदेश दिया गया है। तो Amit Shah को कोर्ट में हाजिर होना होगा। मुंबई सेशंस कोर्ट ने तुलसी प्रजापति एनकाउंटर केस में ये आदेश दिया है और कहा है कि अगर Amit Shah कोर्ट में हाजिर नहीं होते हैं तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। यानी कि Amit Shah को कोर्ट में हाजिर होना होगा जब जब उनको बुलाया जाएगा, उनकी जरूरत पड़ेगी। तो ऐसे में थोड़ी बहुत मुश्किल है Amit Shah की बढ़ सकती है। मुंबई सेशंस कोर्ट की तरफ से यह आदेश आया है और कहा गया है कि उनको हाजिर होना होगा कोर्ट में। तुलसी प्रजापति एनकाउंटर केस में Amit Shah का नाम था और ऐसे में उनको हाजिर होने की बात कही गई है मुंबई सेशंस कोर्ट की तरफ से। हमारे संवाददाता साहिल जोशी मुंबई से ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। साहिल, क्या कुछ कहा गया है और कोर्ट की तरफ से?
देखिए, tulsiram prajapati मर्डर केस का ये मामला है और जिसमें Amit Shah एक वन ऑफ the आरोपी है। उसमें जो मामला चल रहा है उसमें जज ने कहा है कि सभी आरोपियों को अदालत में पेश होना जरूरी है। पिछले हालांकि Amit Shah की तरफ से हाजिरी जरूरी ना करने की अपील की गई है। उनका ये कहना है कि उनके खिलाफ कोई सबूत प्रोसिक्यूशन को नहीं मिल पाया है। डिस्चार्ज एप्लीकेशन पर भी उनकी सुनवाई चल रही है। ऐसे में जज ने ये कहा है कि एक आरोपी के नाते कोर्ट में हाजिर रहना जरूरी है। फिलहाल कोर्ट की कार्रवाई चल रही है और इस मामले में सुनवाई भी चल रही है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका साहिल तमाम जानकारी के लिए।